Dear students, आज हम पढ़ेंगे lesson eight of class seventh. Lesson name is fire, friend and foe. Friend mean होता है दोस्त, फो मीन दुश्मन। यहाँ पर इस लेसन का मीनिंग है कि आग एक दोस्त और दुश्मन के रूप में। Before you read, let's have a look on this. Fire is both useful and dangerous. आग लाभदायक भी है और ख़तरनाक भी है। What is fire? आग क्या है? How did we discover it? कैसे हमने इसको खोजा? How do we control it? और हम कैसे इसे नियंत्रण कर सकते हैं इस पर, ये हम इस लेसन में जानेंगे। Let's start the lesson. Fire, friend and foe. Early man did not know what fire was. आदि मानव, पहले का आदमी बिल्कुल भी नहीं जानता था कि आग क्या होती है। But he must have seen the damage it could cause. लेकिन उसने इससे होने वाले नुकसान को देख लिया था कि ये जो नुकसान कर सकती थी, जिस जो इसकी वजह से नुकसान होते हैं, उनको अर्ली मैन ने देख लिया था। He must have watched lightning. उसने आकाश में चमकती हुई बिजली को देखा होगा। And volcanoes long before he began to use fire for himself. अपने लिए फायर यूज़ करने से पहले उसने आकाश में चमकने वाली बिजली को, लाइटनिंग को देखा होगा और वॉल्केनोज, ज्वालामुखी को देखा होगा, ज़रूर देखा होगा। Fire was powerful and dangerous. आग हमेशा शक्तिशाली और ख़तरनाक थी। एंड ही वाज फ्राइटेंड, और वो उससे डरा भी था। Fire may have puzzled early man. आग ने आदि मानव को परेशान ज़रूर किया होगा। But we now know that fire is the result of a chemical reaction. लेकिन अब हम ये जानते हैं कि आग एक रासायनिक क्रिया का परिणाम है, यानी कि आग जो है एक रासायनिक केमिकल रिएक्शन होती है, उसके रिजल्ट के ए, से हमें फायर प्राप्त होती है। When the oxygen in the air combines with carbon and hydrogen in a fuel, a chemical reaction takes place. जब पर्यावरण में मौजूद ऑक्सीजन, कार्बन और हाइड्रोजन जो कि किसी भी ईंधन के अंदर मौजूद होते हैं, उनके साथ मिलती है और रिएक्ट, तो एक रासायनिक प्रक्रिया होती है।
Energy in the form of heat and light is released in this process. इस प्रक्रिया के अंदर बहुत सारी ऊष्मा निकलती है जो कि हीट और लाइट के रूप में होती है। लाइट यानी कि रोशनी के रूप में होती है, हीट का मतलब टेम्परेचर, काफ़ी सारी उसमें ऊष्मा होती है, एनर्जी रिलीज होती है इस केमिकल रिएक्शन के अंदर। This is what we call fire. ये वो है जिसे हम आग कहते हैं। Three things are needed to make fire. आग जलाने के लिए या आग लगाने के लिए तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है। फ्यूल यानी कि ईंधन, ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीजन गैस जो कि हवा के अंदर मौजूद होती है, एंड हीट। हीट का मतलब टेम्परेचर यानी कि जिससे हम किसी भी चीज़ को गर्म कर सकते हैं। गर्म करने के लिए जो हम उसे टेम्परेचर जो प्रोवाइड करते हैं वो। Wood, coal, cooking gas and petrol are some examples of fuel. लकड़ी, कोयला और खाना पकाने के लिए यूज़ होने वाली गैस और पेट्रोल, ये सब ईंधन के कुछ उदाहरण हैं। Oxygen comes from the air और ऑक्सीजन गैस हवा से मिलती है। That is why when you blow on smouldering paper, इसी वजह से जब आप किसी भी स्मोल्डरिंग पेपर को फूंक मारते हो उसमें, it often burst into flame, ये आग की लपटों में बदल जाता है। The third thing needed to make fire is heat. तीसरी चीज़ जो कि आग जलाने के लिए बहुत ज़रूरी होती है वो होती है हीट, ऊर्जा। फ्यूल एंड जिसे आप टेम्परेचर भी कह सकते हैं। टेम्परेचर का मतलब होता है कि जब आप गर्मी किसी चीज़ को प्रोवाइड करते हैं, that is वो आपकी किसी चीज़ को गर्म करने से ही मिलती है। Fuel and oxygen don't not make fire by themselves. कोई भी ईंधन और ऑक्सीजन अपने आप ही किसी चीज़ को नहीं जला सकते। Or else a newspaper or a stick lying in the open would catch fire on its own. नहीं तो कोई भी न्यूज़पेपर या कोई भी आपकी स्टिक जो कि ओपन में खुले हुए पड़े हुए हैं तो वो अपने आप ही आग उनमें लग जाती है। अगर कोई न्यूज़पेपर है जैसे कि बहुत आसानी से जल जाता है वो, अगर जब तक उसके पास में आप माचिस की तिल्ली नहीं लेकर आएँगे तब तक वो नहीं जलेगा। ऐसा नहीं है कि है ना वो ईंधन के तरीके से यूज़ हो सकता है तो वो अपने आप जलने लगेगा, नहीं, जब तक आप उसके पास में हीट नहीं लेकर जाएँगे और ऑक्सीजन वहाँ मौजूद नहीं होगी तब तक वो वहाँ नहीं जलेगा। और a stick lying in the open would catch fire on its own. नहीं तो कोई भी ईंधन, मेन बात यह है कि कोई भी फ्यूल या ऑक्सीजन अपने आप आग नहीं लगा सकते जब तक कि उसमें थर्ड पॉइंट यानी कि हीट एडेड ना हो। To burn a piece of paper or wood, कोई भी एक कागज़ का टुकड़ा हो या लकड़ी का टुकड़ा हो, उसे जलाने के लिए We heat it, हम इसे गर्म करते हैं बिफोर इट कैचेस फायर, से पहले कि पूरी तरह से उसमें आग लगे हम उसे कुछ देर गर्म करते हैं। We generally do it with a lighted match, और ज़्यादातर हम ऐसा किसी जलती हुई माचिस की तिल्ली से करते हैं। Every fuel has a particular temperature at which it begins to burn. हर एक फ्यूल का, हर एक जो ईंधन है उसका एक पर्टिकुलर ख़ास टेम्परेचर होता है जिसके ऊपर वो जलना शुरू करता है। This temperature is called the flash point और kindling temperature of the fuel. और यही टेम्परेचर, जितना मिनिमम टेम्परेचर किसी चीज़ का, हर एक चीज़ का अलग अलग टेम्परेचर फिक्स होता है। जैसे कि वाटर का है कि वाटर आपका इतना गर्म करो जब तक कि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस गर्म ना हो जाए, तक की हीट उसे ना पहुँच जाए, तब तक वो बॉयल नहीं होता है, क्योंकि है ना उसका बॉइलिंग टेम्परेचर क्या है वाटर का हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है। इसी तरीके से किसी भी ईंधन का अलग अलग टेम्परेचर होता है फिक्स, जिसके ऊपर वो जलना स्टार्ट करता है पूरी तरह से। This temperature is called the flash point. यही उसका फ्लैश पॉइंट या किंडलिंग टेम्परेचर। किंडलिंग का मतलब जो उसमें बर्निंग स्टार्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, that is called kindling temperature of the fuel कहलाता है। It is sometimes said that fire is a good servant but a bad master. कभी-कभी ये भी कहा जाता है कि आग एक बहुत अच्छे सर्वेंट है, यानी कि अगर आप उसे कंट्रोल करके रखते हो तो वो आपका आ, सेवा करती है, बट ए बैड मास्टर, लेकिन जब इसे आप अनकंट्रोल कर देते हो तब ये एक और सारी पावर इसके अपने हाथ में आ जाती है, तो मास्टर के रूप में, मालिक के रूप में ये एक बैड मास्टर कहलाती है। It only means that fire is very useful as long as it is kept under control. इसका मतलब ये है कि आग तभी तक यूज़फुल है जब तक कि आप इसे अपने कंट्रोल में रखते हैं। फॉर इंस्टेंस, जैसे कि एग्जांपल के लिए, we use it to cook our food. आग को हम यूज़ करते हैं खाना बनाने के लिए। Warm our houses in winter, सर्दियों में अपने घरों को गर्म रखने के लिए हम हीटर यूज़ करते हैं। एंड टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी हम फायर भी यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए भी हम यूज़ करते हैं इसका। But on the other hand, दूसरी तरफ, it if fire gets out of control it can be very dangerous. लेकिन दूसरी तरफ अगर है ना फायर को आप कंट्रोल नहीं करते तो ये बहुत ही ख़तरनाक हो सकती है। Each year thousands of homes and shops are damaged by fire. हर साल हजारों घर और दुकानें आग से जल जाती हैं। Vast areas of forest are also destroyed. बहुत सारे जंगल के हिस्से हैं उनमें गर्मी में अपने आप ही आग लग जाती है, वो भी पूरी तरह से जंगल के बहुत सारे हिस्से जलकर डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, पूरी तरह से नष्ट हो जाते हैं। Hundreds of people are killed और इंजर्ड, और सैकड़ों लोग या तो मर जाते हैं या घायल हो जाते हैं आग की वजह से।
Just as three things are needed to start a fire, जैसे कि तीन चीज़ें आग को जलाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, ज़रूरी होती हैं। There are three main ways in which a fire can be put out. इसी तरीके से तीन रास्ते हैं, तीन तरीके ऐसे हैं जिनसे कि आग को बुझाया जा सकता है। इन ईच, हर एक में से one of the three things needed for burning is taken away. तीन चीज़ें जो कि बर्निंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, उन तीन चीज़ों में से अगर कोई भी एक चीज़ बर्निंग के लिए रिस्पॉन्सिबल वाली हटा दी जाए तो बर्निंग को रोका जा सकता है, आग को रोका जा सकता है। For example we can take away the fuel. Example के लिए हम कोई भी फ्यूल को हटा सकते हैं। If the fire has no fuel to feed on, अगर फायर में आग में डालने के लिए और फ्यूल नहीं होगा, ईंधन नहीं होगा उसमें डालने के लिए, उसको जलाने के लिए, तो मो no burning can take place और ज़्यादा वो नहीं जलेगी, आग नहीं जलेगी। We often let a fire die out simply by not adding more fuel to it. हम ज़्यादातर आग को ऐसे ही छोड़ देते हैं कि वो धीरे से शांत हो जाएगी अपने आप ही, जब हम उसमें और फ्यूल नहीं डालेंगे। Second way of putting out a fire is to prevent oxygen from reaching it. दूसरा तरीका आग को बुझाने का यह है कि हम उसमें से ऑक्सीजन को वहाँ तक पहुँचने से रोक दें। No supply of oxygen means no fire. जब उसे जलने के लिए रिस्पॉन्सिबल ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो आग भी नहीं होगी। Small fires can be put out or smothered with a damp blanket or a sack. छोटी छोटी आग को उन्हें बुझाया जा सकता है। स्मोदर्ड का मतलब उनको सफोकेट किया जा सकता है। सफोकेट का मतलब उनका दम घोटा जा सकता है के लिए इसका मीनिंग होता है हिंदी में। उसे स्मोदर्ड किया जा सकता है, उन्हें बुझाया जा सकता है छोटी छोटी आग को विद ए डैम्प ब्लैंकेट और आ सैक, किसी भी गहरे कंबल से, किसी भी कंबल कंबल से या बोरी से उसको बुझाया जा सकता है। जैसे कि कहा जाता है आग को बुझाने के लिए अगर किसी चीज़ के ऊपर आप, अगर आप कंबल आपके घर में हो, मोटा कंबल हो, डैम्प ब्लैंकेट का मतलब मोटा मोटा कंबल या बोरी हो, तो उसको आप उसके ऊपर डाल देंगे तो आग अपने आप बुझ जाती है। This stops oxygen reaching the burning material. ऐसा इस वजह से होता है कि इसकी वजह से जब आप कंबल या बोरी डाल देते हैं उसके ऊपर तो वहाँ से ऑक्सीजन रुक जाती है, बर्निंग मटेरियल जलना बंद कर देता है। बर्निंग मटेरियल को ऑक्सीजन नहीं मिलती और इस वजह से उसमें सफोकेशन की वजह से वो आग बुझ जाती है। जैसे कि अगर हम सांस, हमारी सांस रुक जाती है, ऑक्सीजन हमें नहीं मिले, तो इसी तरीके से आग तक अगर ऑक्सीजन नहीं पहुंचती है तो वो आग भी बुझना शुरू कर देती है। Sometimes carbon dioxide is used to extinguish fire. कभी कभी कार्बन डाइऑक्साइड भी आग को बुझाने के लिए यूज़ की जाती है। It doesn't allow oxygen to reach the burning material, क्योंकि ये भी बर्निंग मटेरियल तक ऑक्सीजन को नहीं पहुँचने देती, इस वजह से आग बुझ जाती है। The third way of putting out a fire is to remove the heat. तीसरा तरीका आग बुझाने का यह है कि आप हीट को वहाँ से हटा दीजिए, यानी टेम्परेचर को कम कर दीजिए। If the temperature can be brought down below the flash point, क्योंकि अगर फ्लैश पॉइंट से कम टेम्परेचर हो जाता है उस आग का तो फ्यूल स्टॉप्स बर्निंग, तो ईंधन अपने आप जलना बंद कर देता है। You blow on a burning matchstick or a candle to put it out. जैसे कि आप है ना किसी भी जलती हुई मैचस्टिक को अगर उस पर फूंक मारते हैं, ब्लो करते हैं और कैंडल को बुझाने के लिए यूज़ करते हैं, इसी तरीके से ही अगर आप हीट को वहाँ से आग के पास से हटा देंगे तो उसका टेम्परेचर कम हो जाता है। In doing so you remove the hot air around the flame, bringing down its temperature below the flash point. जब आप ऐसा करते हैं तो आप जो उसके आसपास, फ्लेम के आसपास, यानी कि जब आप मोमबत्ती को बुझा रहे होते हैं या बर्निंग मैचस्टिक को बुझा रहे होते हैं और उसमें ब्लो करते हैं, फूंक मारते हैं, तब आप क्या करते हैं, you remove the hot air, तब आप अपनी गर्म हवा को जो उस फ्लेम के चारों ओर है उसको हटा देते हैं, ब्रिंगिंग डाउन इस टेम्परेचर। इस तरीके से जब आप वो हवा हटा देंगे, वहाँ से ठंडी हवा आ जाएगी तो उसका टेम्परेचर नीचे हो जाता है बिलो द फ्लैश पॉइंट, जो कि फ्लैश पॉइंट से नीचे होने की वजह से वो आग बुझना शुरू कर देती है। And the candle goes out, और इस तरीके से कैंडल बुझ जाती है। मेन खास बात यह है, साइंस का ये तथ्य है, फैक्ट है कि जब कोई भी कैंडल जल रही होती है तो उसके आप उसे ब्लो करते हैं तो उससे जो गर्म हवा जो होती है फ्लेम के चारों ओर, वो ठंडी हवा से रिप्लेस हो जाती है। जब आप ब्लो करते हैं तो आप ठंडी हवा से करते हैं और उसके आसपास जो हवा होती है हॉट एयर होती है, तो वो रिप्लेस हो जाती है, ठंडी हवा आ जाती है हॉट एयर की जगह पर, और जब वो आ जाती है तो वो उसकी फ्लेम के टेम्परेचर को बिलो कर देती है, कम कर देती है, इसलिए वो बुझ जाती है। Sometimes water is sprayed on a fire. कभी कभी पानी भी आग के ऊपर स्प्रे करके दिया जाता है ताकि आग बुझ सके, उसका स्प्रे किया जाता है। It absorbs heat from the burning fuel and lowers the temperature. ये भी बर्निंग फ्यूल की हीट को सोख लेता है और टेम्परेचर को कम कर देता है। The blanket of water also cuts off the supply of oxygen. इसी तरीके से पानी का ब्लैंकेट ऑफ वाटर आल्सो, अगर किसी ब्लैंकेट के अंदर पानी है यानी कि गीला कंबल है, also cuts off the supply of oxygen, वो भी ऑक्सीजन की सप्लाई को कम कर देता है। And the fire is extinguish, और इस तरीके से फायर बुझ जाती है। Some fires can not be put out with water. सारी फायर आपकी पानी से नहीं बुझ सकती हैं, लेकिन कुछ फायर Some fires can not be put out with water, लेकिन कुछ फायर ऐसी हैं जो पानी से नहीं बुझती हैं। If water is spread on to an oil fire, अगर किसी तेल से लगी हुई आग के ऊपर पानी डाला जाता है, स्प्रे किया जाता है, the oil will float to the top of the surface. तो जैसे कि आपको मालूम है कि है ना, तेल हल्का होता है, ऑयल हल्का होता है और वो पानी के ऊपर ही तैरता रहता है। अगर आप पानी के अंदर कभी तेल डालते हैं तो वो बिल्कुल इधर उधर उड़ता रहता है हवा के साथ में। इसी तरीके से अगर उस तेल के ऊपर आग लगी हुई है तो वो भी वाटर के सरफेस के ऊपर ही तैरता रहेगा, फ्लोट करता रहेगा एंड कंटिन्यू टू बर्न, और जलता रहेगा जब तक कि उसकी पूरा तेल ख़त्म नहीं हो जाता उस पॉइंट का, चाहे वन ड्रॉप हो चाहे टू ड्रॉप्स हो। This can be very dangerous because water can flow quickly, और ये वाटर में ए, अंदर अगर ऑयल है, ऑयल जल रहा है तो इस तरीके से लगी हुई आग बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है because water can flow quickly, क्योंकि पानी इधर उधर आसानी से फ्लो करके बहता रहता है। Carrying the burning oil with it, और इस तरीके से ये अपने साथ में जलते हुए ऑयल को भी ले जाता है। एंड स्प्रेडिंग द फायर, और इस तरीके से आग को फैला भी सकता है। Water should also not be used on fires caused by electrical appliances. इसी तरीके से ही वाटर को यूज़ नहीं किया जा सकता उन आग पर जो कि इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में की वजह से लगती हैं। बिजली की वजह से लगने वाली आग के ऊपर भी आप पानी का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। The person spraying water might receive an electric shock and be killed, क्योंकि जो पर्सन वाटर इलेक्ट्रिक शॉक से उत्पन्न हुई आग के ऊपर वाटर स्प्रे करता है तो उसको इलेक्ट्रिक शॉक भी लग सकता है और वो मर भी सकता है। एक carbon dioxide extinguisher is the best thing to fight an electrical fire. इसलिए किसी भी इलेक्ट्रिकल फायर को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड युक्त एक्सटिंग्विशर सबसे बेस्ट चीज़ रहता है जिससे कि आग बुझाई जा सकती है। We spend millions of rupees each year in fighting fires. हम अपने देश के अंदर ही कई मिलियन रुपीस खर्च कर देते हैं हर साल आग को बुझाने के लिए। And we spend more trying to find new ways of preventing fires from happening and getting out of control. इस तरीके से हम बहुत सारा पैसा नए तरीके खोजने में कि किस तरीके से आग को रोका जा सके, किस तरीके से आग को कंट्रोल किया जा सके, उसके लिए हम बहुत सारा पैसा हर साल खर्च कर देते हैं। On the whole we have learned rather well to control fire. कुल मिलाकर हमने बहुत अच्छे से आग को कंट्रोल करना सीख लिया है। And put it to good use in our everyday life. और हमने ये भी सीख लिया है कि किस तरीके से आग का सही तरीके से रोज़ाना की ज़िंदगी में यूज़ किया जा सकता है। लॉन्ग एगो, बहुत समय पहले, there were there were no fireman, पहले कोई भी आग बुझाने वाले फायरमैन नहीं थे।
Fireman का मतलब होता है अग्निशामक, यानी कि अग्नि को बुझाने वाले, शामक। शामक का मतलब होता है शांत करने वाले, ये शुद्ध हिंदी वर्ड है। When fire broke out, जब पहले ज़माने में, पहले के समय में आग जल लग जाती थी तो everybody became a fire fighter, हर एक पर्सन फायर फाइटर बन जाता था, आग से लड़ने वाला बन जाता था। पीपल फॉर्म्ड ह्यूमन चेन्स, लोग आपस में मिलकर ह्यूमन चेन्स, ह्यूमन बीइंग्स की चेन बना लेते थे। They still do if required, अगर ज़रूरत हो तो वो आज भी ऐसा करते हैं। And pass buckets of water from a well or a pond to the blaze, और वो धीरे धीरे एक दूसरे की चेन बनाकर एक हाथ से दूसरी, एक इंसान ने बाल्टी पकड़ी और दूसरे को हैंड ओवर की और उसने आगे वाले पर्सन को की। इस तरीके से एक पानी की बाल्टी कुएँ से या तालाब से ऐसे जाकर उस आग के वाले प्लेस पर पहुँच जाती थी ह्यूमन चेन के ज़रिए, और इस तरीके से लोग मिलकर कलेक्टिवली ग्रुप में आग बुझाया करते थे पहले के समय में। Now there are laws about building construction which ensure that space is left between buildings. लेकिन आज की जो बिल्डिंग्स बनती हैं उसके लिए कुछ रूल बनाए गए हैं कि इस तरीके से बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन किया जाएगा जिससे कि बिल्डिंग्स के बीच में कुछ ऐसा स्पेस छोड़ा जाएगा कि जिससे कि फायर रिस्क, आग लगने का रिस्क कम हो जाए। Every new building specially public place, हर एक जो नई इमारत बनती है ख़ास तौर पर पब्लिक प्लेस जो सार्वजनिक प्लेस हैं जहाँ पर जनता का बहुत आवागमन रहता है, must ensure observance of fire prevention norms. ऐसे बिल्डिंग्स का बनते टाइम उनको फायर, आग बचाने वाली रूल्स का फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। Bands of fire fighting workers with special equipment known as fire brigades are there to put out fires. Bands का मतलब होता है ग्रुप। फायर फाइटिंग वर्कर्स के जो ग्रुप के ग्रुप होते हैं विद स्पेशल इक्विपमेंट, जिनके पास में स्पेशल साधन होती हैं, जैसे कि जिसे कि कहा जाता है फायर ब्रिगेड कहा जाता है। फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ होती हैं और उनके लिए वो रेड कलर की पेंटेड होती हैं और उसमें एक बेल बजती रहती है। जब भी कहीं आग लग जाती है और वो अपने वाटर कैनन को लेकर जाती हैं, पूरी तरह से वाटर टैंक को लेकर जाती हैं, तो उस बेल को बजाते हुए जाते हैं। आपने बहुत बार ये रोड के ऊपर सुनी होगी। तो वो <clears throat> इसलिए लेकर जाती हैं ताकि कोई भी ट्रैफिक उनको परेशान ना करे, वो उनको सबसे पहले उनको और एम्बुलेंस को रास्ता रोड्स पर सबसे पहले मिले, क्योंकि आग बुझानी होती है और इमरजेंसी सेवा होती है। तो इसी तरीके से फायर ब्रिगेड जो है स्पेशल इक्विपमेंट के साथ में आग बुझाने के लिए तुरंत पहुँचते हैं। Fire fighters are highly trained people. Fire fighters जो होते हैं उनको बिल्कुल अलग तरीके की स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है, वो ट्रेंड पीपल होते हैं। दे पोजेस मैनी स्किल्स, उनमें बहुत सारी टैलेंट होते हैं, बहुत सारी योग्यताएँ होती हैं। They cut off electricity supply, सबसे पहले वो बिजली की सप्लाई को रोकते हैं। आग चाहे कोई भी लगी हो, सबसे पहले वहाँ से जुड़े हुए जितने भी या आसपास में मौजूद इलेक्ट्रिक सर्किट होते हैं उनको बंद किया जाता है ताकि आग वहाँ तक ना पहुँचे, क्योंकि अगर आग वहाँ पर पहुँच जाती है तो इससे वो आग और भी ख़तरनाक हो जाती है। नॉक डाउन डेंजरस वॉल्स, उनमें इतनी फायर फाइटर्स में इतनी काबिलियत होती है कि वो अच्छे से अच्छी, बहुत मजबूत से मजबूत दीवारों को भी तोड़ डालते हैं। Spray water and other materials to bring fire under control, और वो बहुत सारा पानी स्प्रे करते हैं और दूसरे और मटेरियल्स को डालते हैं ताकि आग कंट्रोल हो जाए। They are also trained in first aid so that उनको फर्स्ट एड के लिए भी पूरी तरीके से तैयार किया जाता है, क्योंकि दम घुटने की वजह से बहुत सारी मौत भी हो सकती है धुएँ की वजह से। तो उनको सांस लेने की फर्स्ट एड के अंदर सांस किस तरीके से दिलाना है, उन्हें सांस देने के लिए भी बेटा अलग बहुत सारे तरीके होते हैं। मुंह से मुंह मिलाकर भी सांस दी जाती है, अपनी सांस से उनको सांस दिलाने के लिए। तो they are also trained in first aid, उन्हें फर्स्ट एड में भी पूरी तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है। So that they can help people suffering from burns, वो लोगों की जिनको बर्निंग इंजरीज हो गई हैं, जलने की वजह से बहुत सारे जिनको घाव हो गए हैं, उन लोगों की मदद भी कर सकें। And from the effect of smoke, और धुएं से होने वाला प्रभाव से भी उनको बचा सकें। The discovery of fire and its uses helped early man to cope with nature better. आग की खोज और इसके यूज़ ने, इस्तेमाल ने अर्ली मैन को नेचर के साथ में कॉपरेट करना सिखा दिया। And gradually adopt a settled mode of life, और उसने अर्ली मैन ने धीरे धीरे एक जगह पर रहना, सेटल होना सीख लिया, एक जगह पर ही रहने का तरीका सीख लिया। Fire is still worshipped in many parts of the world. संसार के कई हिस्सों में आग को आज भी उसकी पूजा की जाती है। Fire is indeed a friend. Fire सचमुच में एक दोस्त है, बट लेकिन एज we know, हम ये जानते हैं, it can be dangerous enemy once it gets out of control. ये बहुत ज़्यादा खतरनाक शत्रु भी बन सकती है अगर ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, हमारे नियंत्रण से बाहर हो जाती है, तो ये हमारे लिए बहुत खतरनाक दुश्मन भी बन सकती है। This is the end of this lesson. Thank you and have a nice day.